Hello friends, welcome to online biology. तो आज हम करेंगे चैप्टर फाइव यूनिट सेवन्थ का। ये क्लास ट्वेल्थ की यूनिट सेवन्थ है, तो ये जो फाइव यूनिट है अप टू फाइव यूनिट, ये क्लास इलेवंथ में आ चुकी है और सिक्स यूनिट से क्लास ट्वेल्थ में स्टार्ट हो रहा है। तो सेवन्थ यूनिट मतलब second unit, genetic and evolution. चार चैप्टर हम ऑलरेडी कर चुके हैं, वो चैनल पे अवेलेबल हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो जा करके चैनल पर देख सकते हैं। आज हम करेंगे chapter five, principle of inheritance and variation, and thereafter chapter six and seven. ठीक है, तो इसमें principle of inheritance and variation में जो सबसे ज़्यादा चैप्टर में नाम छाया हुआ है वो है मेंडल। ठीक है, फादर ऑफ जेनेटिक्स भी इनको बोलते हैं मेंडल को, ग्रिगोर मेंडल। और ये एक्चुअली में एक मैथमेटिशियन थे जो कि अब एक father of biologist, father of genetics के नाम से फेमस हैं। तो इनके बारे में हम पढ़ेंगे। ये जेमसन, जेम्स वॉटसन और फ्रांसिस क्रिक जो है, इनके बारे में भी हम पढ़ेंगे। ठीक है, इन्होंने क्या किया था, मॉडल दिया था किसका, डीएनए का, डबल हेलिक्स मॉडल दिया था। तो ये हम सिक्स्थ चैप्टर में पढ़ेंगे नेक्स्ट, तो तभी इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, इन दोनों साइंटिस्ट के बारे में तभी हम डिस्कस करेंगे। अब हम आगे करते हैं, जो कि मेन चैप्टर हमें आज करना है, चैप्टर फाइव। चैप्टर फाइव में हमें करना है principle of inheritance and variation. तो देखो, inheritance का मतलब क्या है, ये कैरेक्टर्स हैं जो कि पेरेंट्स से अपनी प्रोजेनी को ट्रांसफ़र होते हैं। देखो, आप अपने पेरेंट्स की तरह दिखते हैं ना, तो इसका मतलब आपके जो कैरेक्टर्स हैं वो आपके पेरेंट्स से आए हैं। Inheritance का मतलब है transfer of characters from one generation to another generation. और वेरिएशन का मतलब है चेंजेस, मतलब आप अपने पेरेंट्स की दिख-, तरह दिखते हैं, लेकिन एग्जैक्ट कार्बन कॉपी तो नहीं है ना, कुछ चेंजेस तो है ना। तो ये चेंजेस वेरिएशन जो है जेनेटिक म्यूटेशंस के कारण भी आ सकते हैं, एनवायरनमेंट के कारण भी आ सकते हैं, लिविंग हैबिट्स के कारण भी आ सकते हैं। तो हम इसी के बारे में आज हम पढ़ेंगे। जो हमारे मेन टॉपिक हैं वो क्या क्या होंगे, वो होंगे मेंडल्स लॉ ऑफ inheritance. ठीक है, कौन कौन से मेंडल्स ने ना ला दिए थे, डोमिनेंस का लॉ दिया था, ठीक है, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन दिया था, ठीक है, और <coughs> इन सबको हम पढ़ेंगे। इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट का लॉ दिया था, तो थ्री लॉज बेसिकली दिए थे मेंडल ने, वो हम वन बाय वन पढ़ेंगे। Inheritance of one gene, one gene का inheritance कैसे होता है, फिर inheritance of two gene, two genes का inheritance कैसे होता है, सेक्स डिटर्मिनेशन, सेक्स कैसे डिटरमाइन करते हैं, ये हम ह्यूमंस में भी पढ़ेंगे, इंसेक्ट्स में भी पढ़ेंगे, बर्ड्स में भी पढ़ेंगे। ठीक है, म्यूटेशन, ये बताया था ना मैंने वेरिएशन कैसे आता है, तो एक कारण इसका म्यूटेशन भी है, और जेनेटिक डिसऑर्डर, जिसमें, अ, जेनेटिक हेर फेर में कुछ गड़बड़ हो जाती है, जिसकी वजह से क्या है प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, डिसऑर्डर्स हो जाते हैं। लेकिन ये बहुत कम चांसेस होते हैं, लेकिन हो सकते हैं। किस कंडीशन में हो सकते हैं और कौन-कौन से डिसीज़ हो जाते हैं इसकी वजह से, ये हम पढ़ेंगे। अब देखो, जो मेन ब्रांच है बायोलॉजी की वो जेनेटिक्स है, और फादर ऑफ जेनेटिक्स कौन है, ग्रिगोर जॉन मेंडल। ठीक है, अब जॉन मेंडल किस लिए फेमस हुए थे? जॉन मेंडल, देखो मैंने आपको बताया कि ग्रिगोर जॉन मेंडल जो थे वो एक मैथमेटिशियन थे, ठीक है, और वो जो है एक चर्च में काम करते थे, चर्च में पादरी की तरह काम करते थे, और उन्होंने उनको काम दिया गया पाइजम सटाइवम यानी पी प्लांट को उगाने का, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, पी प्लांट को उगाने के साथ साथ, मटर के पौधे को उगाने के साथ साथ उस पर एक्सपेरिमेंट भी करना शुरू कर दिया। उन्होंने जो है सेवन कैरेक्टर्स लिए और उन पर जो है अपना काम शुरू कर दिया। तो वो सेवन कैरेक्टर्स क्या थे? तो पहला सीप से सीड शेप, तो कैसी हो सकती है सीड, या तो राउंड हो सकती है या तो रिंकल्ड हो सकती है। अब देखो इधर वाली लाइन में डोमिनेंट कैरेक्टर्स हैं, ठीक है, इधर वाली लाइन में डोमिनेंट कैरेक्टर है, एक मिनट ये, ठीक है, और इधर वाली लाइन, इधर वाली लाइन में डोमिनेंट कैरेक्टर है और इधर वाली लाइन में रिसेसिव कैरेक्टर्स हैं, आप देख पा रहे हो, ठीक है, ये रिसेसिव कैरेक्टर्स हैं और ये डोमिनेंट कैरेक्टर्स हैं, ठीक है। ये फिर से हो गया, इस वाली लाइन में क्या है, रिसेसिव कैरेक्टर्स हैं। अब देखो पहला हो गया सीड शेप, दूसरा हो गया सीड कलर। सीड कलर कैसा है, येलो डोमिनेंट है और रिसेसिव क्या है, ग्रीन। तीसरा हो गया फ्लावर कलर। देखो सीड शेप हुआ और सीड कलर हुआ, दो हो गए इसमें, ठीक है। अब क्या हुआ इसमें, ये फ्लावर, फ्लावर कलर और फ्लावर, फ्लावर शेप और फ्लावर कलर, तो वॉयलेट डोमिनेंट कैरेक्टर है और वाइट क्या है, रिसेसिव कैरेक्टर है। पोड शेप कैसी होगी, फुल होगी या फिर कंस्ट्रक्टेड होगी, ठीक है। पोड कलर कैसा है, ग्रीन होगा या येलो होगा। अब ये जो है डोमिनेंट कैरेक्टर है और ये जो है रिसेसिव कैरेक्टर है। फ्लावर पोजीशन कैसी होगी, टर्मिनल होगी या तो फिर एक टर्मिनल होगी या तो एक्सियल होगी, ठीक है। तो एक्सियल जो है उसका डोमिनेंट कैरेक्टर है, ये डोमिनेंट कैरेक्टर है और टर्मिनल जो है रिसेसिव कैरेक्टर है। अब स्टेम हाइट, ठीक है, जिसपे मेन जो हम ज़्यादातर पढ़ेंगे, इस पर हम मोनोहाइब्रिड क्रॉस भी पढ़ेंगे और ये हम पता भी लगाएंगे मोनोहाइब्रिड क्रॉस क्या होते हैं। तो टोल प्लांट है, ठीक है, तो डोमिनेंट है और डार्क प्लांट है तो रिसेसिव है। अब देखो ये डोमिनेंट और रिसेसिव हम बार बार बात करते हैं, ये होते क्या है डोमिनेंट और रिसेसिव। देखो डोमिनेंट होता है कि जब वो, पहले कुछ चीज़ें समझ लीजिए। देखो जब कोई भी जीन होमोजाइगस कंडीशन में, यानी कि एक जैसी जीन्स प्रेजेंट है, दोनों गैमेट्स एक जैसे हैं, जैसे कि ये गैमेट्स हैं दोनों एक जैसे हैं टीटी, ये गैमेट्स हैं दोनों एक जैसे हैं, तो इनको बोलते हो होमोजाइगस कंडीशन, यानी कि दोनों कैसे हैं, सेम है। अगर ये जो गैमेट्स हैं इस तरह से हैं तो ये क्या है, हेट्रोजाइगस कंडीशन, यानी कि डिफरेंट है, ठीक है। तो होमोजाइगस समझ में आ गई। अब देखो टोल के लिए हम जो जीन्स रिप्रेजेंटेशन लेते हैं वो टी टी लेते हैं, यानी कि ये टोल है, ठीक है। और ये जो हम रिसेसिव के लिए लेते हैं ये स्मॉल टी लेते हैं। डोमिनेंट का मतलब क्या है कि जब इनका क्रॉस होगा, यानी कि इसका एक गैमेट टी और इसका एक गैमेट टी, जब ये क्रॉस करेंगे तो जनरेशन में क्या आएगा, टी टी आएगा, ठीक है। तो देखो एक गैमेट तो इसका है कैपिटल, इसका हाइट जिसकी ज़्यादा है और एक जिसकी हाइट कम है उसका है। तो लेकिन इसमें दोनों के कैरेक्टर नहीं होकर के सिर्फ हाइट ज़्यादा वाले, यानी कि ये टोल प्लांट होता है, यानी कि ये टोल ने जो है डार्फ को दबा दिया, यानी कि जब ये दोनों जीन प्रेजेंट होंगी तो टोल अपना कैरेक्टर शो करेगा, ड्वार्फ नहीं शो करेगा, तो इसको बोलते हैं डोमिनेंट, यानी कि ये इसके ऊपर क्या है, डोमिनेंट है। और जो अपने आप को छुपा लेता है दूसरे के साथ उसको बोलते हैं रिसेसिव। तो क्लियर हो गया रिसेसिव और डोमिनेंस, ठीक है। अब ये सेवन कैरेक्टर्स याद रखने हैं आपको कि कौन कौन से सेवन कैरेक्टर्स जो है मेंडल ने लिए थे, ठीक है। ये फिर से इसमें दिखाया हुआ है एक कि stem height, tall and dwarf, ठीक है, फ्लावर कलर और फ्लावर पोजीशन दी थी, वॉयलेट और वाइट, फ्लावर पोजीशन एक्सियल और टर्मिनल, पोड इन्फ्लेटेड और कंस्ट्रक्टेड, पोड कलर ग्रीन और येलो, सीड से proud and wrinkled, seed colour yellow और ग्रीन, ठीक है। अब देखो ये है पी प्लांट। पी प्लांट हमने अभी इलेवेंथ क्लास में पढ़ा था कि जो एक, एक इसमें ऊपर से, अ, जो है पेटल होता है, इसमें बीच में जो है विंग्स होते हैं दो, और इसमें अंदर बिल्कुल कील होती है, तो इस तरह से होता है फ्लावर इसका, ठीक है। इसमें दिखाया हुआ ये पेटल है, ये स्टिग्मा है, एंथर है, स्टेमन है और ये कार्पेल है, ठीक है। तो ये सारा इसमें दिखाया हुआ कि किस तरह से होती है। अब देखो ये कैंची से काटते हुए दिखाई दे रहे हैं ना, ये इमास्कुलेशन की प्रोसेस है। ये इलेवंथ में हमने करी है कि अगर इसके एंथर को रिमूव कर देते हैं तो ये इमास्कुलेशन बोला जाता है। और इस तरह से जो ना पोलिनेशन करा सकते हैं आर्टिफिशियली, हम जो कैरेक्टर हमें पसंद है उनमें करा सकते हैं हम, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा ये समझने वाला चैप्टर है तो इसको ध्यान से समझिएगा। अगर कोई चीज़ समझ ना आए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं जवाब दूंगी उसका। तो देखो यहाँ पे उन्होंने क्या किया कि जब उन्होंने कैरेक्टर लिए कैपिटल टी और स्मॉल टी, यानी कि टॉल एंड ड्वार्फ लिए हमने, ठीक है, और दोनों होमोजाइगस कंडीशन है। तो देखो जब इसकी जो फर्स्ट जनरेशन, इसने, अ, गैमेट्स टी और टी प्रोड्यूस किए, इसने गैमेट्स टी और टी प्रोड्यूस करे, या तो हम इनको ऐसे लिख सकते हैं कि इसने गैमेट टी प्रोड्यूस किया, इसने गैमेट टी, दोनों ने क्रॉस किया तो क्या बना, ये बना। तो इसकी जो, अ, सो होगा, इसका जो कैरेक्टर सो होगा वो होगा टॉल, और ये पहली जनरेशन है तो इसे बोला गया फर्स्ट फीलियल जनरेशन, ठीक है। फर्स्ट फीलियल जनरेशन यानी कि फर्स्ट जनरेशन, ठीक है। उसके बाद जब हम इसकी जो प्रोजेनी है टी और टी, इसका आपस में क्रॉस करा दे रहे हैं, ठीक है, तो ये सेकंड जनरेशन हो गई, ठीक है, तो उसको बोला F two generation, second filial. तो ये ध्यान रखना है, फर्स्ट फीलियल यानी कि फर्स्ट जनरेशन और सेकंड फीलियल मतलब एफ टू मतलब सेकंड जनरेशन, ठीक है। तो इस तरह से इसमें क्रॉस कराया, तो इसमें देखा कि जब फर्स्ट जनरेशन में हमने क्रॉस कराया तो हमें सारे टॉल हुए, सारे हमारे पास क्या प्लांट आए, टॉल प्लांट आए। लेकिन जब हमने इसका वापस से क्रॉस कराया तो हमें सेकंड जनरेशन में जो है एफ टू जनरेशन में थ्री टू वन का रेशियो हुआ। थ्री टू वन मतलब थ्री तो टॉल थे और एक रिसेसिव था, ठीक है। तो इस तरह के हमें मिल गए। तो आप देखोगे यहाँ पे ये सेल्फिंग कराई हुई है, देखो ये टॉल एंड हाफ है और ये टोल टोल की सेल्फिंग कराई है, फर्स्ट फीलियल वाली की कराई है, यानी कि इनका जो ये है, ये है गैमेट्स का ये कि टी ओ टी है। जब इनकी सेल्फिंग कराई तो हमें थ्री टू वन का रेशो मिला सेकंड जनरेशन में, ठीक है। और ये जो एक होती है टी, इसको हम बोलते हैं एलील, ठीक है। यहाँ पर हमने क्या बोला है इसका, उसको बोला है हमने एलील बोला है। तो देखो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा यहाँ आपको, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि तीन टॉल हैं और एक डार्फ है, ठीक है। तो ये इस तरह से टी टॉल एंड डार्फ जो है प्लांट होंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखो रिसेसिव और डोमिनेंट मैंने आपको क्लियर कर दिया था कि रिसेसिव और डोमिनेंट किस केसेस में होंगे, ठीक है। और हम कैपिटल जो लेटर है उसको डोमिनेंट में दिखाते हैं और जो स्मॉल लेटर है उसको हम रिसेसिव में दिखाते हैं, ठीक है। डॉर्फ की जगह डी ना लिखकर स्मॉल टी दिखा देते हैं क्योंकि वो उसी जीन का रिसेसिव कैरेक्टर है, ठीक है। अब मोनोहाइब्रिड क्रॉस कैसे होती है, मोनोहाइब्रिड क्रॉस क्या होती है, देखो ये हेटेरोजाइगस होमोजाइगस कंडीशन मैंने बता दी थी। अब मोनोहाइब्रिड क्रॉस क्या होती है कि मोनोहाइब्रिड क्रॉस में हम एक कैरेक्टर लेते हैं, ठीक है। जैसे कि हमने हाइट ली, ठीक है। अब ना एक कैरेक्टर ना हाइट का कैरेक्टर है, ये हाइट का कैरेक्टर। अब हम हाइट में आपस में क्रॉस करा रहे हैं तो ये मोनोहाइब्रिड क्रॉस है। डाई हाइब्रिड क्रॉस में क्या होता है कि हम दो कैरेक्टर ले लेते हैं एक साथ, ठीक है, उसे बोलते हैं हम डाई हाइब्रिड क्रॉस। लेकिन डाई हाइब्रिड क्रॉस से पहले यहाँ पुनेट स्क्वायर भी दिया हुआ है, ये समझ लीजिए। पुनेट स्क्वायर में क्या है कि जो हम क्रॉस कर रहे थे वो पुनेट स्क्वायर के थ्रू करेंगे। तो इस तरह से हम दिखा देंगे कि एक तरफ इसके गैमेट्स रख लिए, एक तरफ इसके गैमेट आपस में क्रॉस करा, यहाँ टी टी, इससे क्रॉस करा ये कैपिटल टी और स्मॉल टी, इससे क्रॉस किया ये कैपिटल टी और स्मॉल टी, और इससे क्रॉस किया स्मॉल टी। तो यहाँ पे देखो तीन टोल है और एक क्या है ड्वार्फ है, जबकि जिनका जीनोटाइपिक रेशियो जो है one is to two is to one का है कि यहाँ पे जो है हेट्रोजाइगोट प्रेजेंट है, ठीक है, हेट्रोजाइगोटिक कंडीशन जो है यहाँ पे प्रेजेंट है, ठीक है। और ये दोनों क्या है होमोजाइगोटिक है। तो ये है इसका फिनोटाइपिक रेशो, ये है इसका जीनोटाइपिक रेशो। और इस स्क्वायर को बोलते हैं पुनेट स्क्वायर, क्योंकि इसी एक साइंटिस्ट थे पुनेट जिन्होंने डिस्कवर किया था, तो इसको बोलते हैं पुनेट स्क्वायर। इस तरह से हम इसको कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारा वही रेशो दिखाया हुआ है। और मैथमेटिक, क्योंकि मैंने बताया कि ग्रिगोर जॉन मेंडल जो है मैथमेटिशियन थे, तो आपने ये फॉर्मूला देखा होगा ए प्लस बी के होल स्क्वायर का, तो आपने मैथमेटिक्स में पढ़ा होगा A square plus B square plus two A B. तो यही फॉर्मूला यहाँ पे लगाया, हाफ ऑफ द टी और हाफ द टी का स्क्वायर क्या हो जाएगा कि इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या हो जाएगा वन बाय टू का टी का होल स्क्वायर और यहाँ से वन बाय टू का टी का होल स्क्वायर और यहाँ पे one two into A into one B. तो ये ये वाला फॉर्मूला लगाया है यहाँ ए प्लस बी के होल स्क्वायर का। तो मैथमेटिशियन थे और देखा तो इससे जो है बिल्कुल सही कैलकुलेशन की उन्होंने और इस कैलकुलेशन की वजह से इनका रिजल्ट भी बिल्कुल सही आया था, ठीक है। अब देखो यहाँ पर एक वर्ड आया टेस्ट क्रॉस। टेस्ट क्रॉस क्या कैसे कहते हैं, तो देखो देखो जो यहाँ पे टी कैपिटल टी और स्मॉल टी से हमने कराया, ठीक है, लेकिन हमें जो फर्स्ट जनरेशन में हमें मिला, जो हमें फर्स्ट जनरेशन में हमें मिल गया है, तो ये हमें टी और टी मिला। अब देखो ये हम उस समय पे जब मेंडल थे तो ये जेनेटिक्स जो है इतनी ज़्यादा फेमस नहीं थी और ना ही हम माइक्रोस्कोप इतने अच्छे थे कि हम ये बता पाएँ कि ये टी और टी है। तो हम कैसे पता लगाएंगे कि ये हेट्रोजाइगोटिक कंडीशन है। तो मेंडल ने क्या किया कि ये जो प्रोजेनी आई इसने इसके वन ऑफ द पेरेंट से, एक पेरेंट से इसका क्रॉस करा दिया। जैसे मान लो ये टी टी ने इसको किससे क्रॉस करा दिया, स्मॉल टी से क्रॉस करा दिया। अब जब इसने स्मॉल टी से क्रॉस करा दिया, रिसेसिव डॉफ के साथ क्रॉस करा दिया, तो यहाँ पे देखो इसके क्रॉस के साथ क्या आया कि एक टी आया, ठीक है, और बाकी सारे कितने आ गए, रिसेसिव आ गए। तो इसका मतलब क्या है कि इसमें इसमें क्या है, हेट्रोजाइगोट कंडीशन है, क्योंकि अगर इसमें होमोजाइगोटिक कंडीशन होती तो हमें सारे टॉल मिलते फर्स्ट फीलियल में, लेकिन यहाँ पे नहीं मिल रहे हैं सारे टोल, तो इसका मतलब क्या है कि ये जो है हेट्रोजाइगेट कंडीशन है। और इस तरह के क्रॉस को जिसमें एक अपने पेरेंट डार्फ पेरेंट के साथ क्रॉस कराया जाता है उसको बोलते हैं टेस्ट क्रॉस। इस टेस्ट क्रॉस इसलिए बोला गया क्योंकि इसका टेस्ट करा जाता है इस चीज़ से कि ये हेट्रोजाइगेट है या होमोजाइगोट है, होमोजाइगस कंडीशन है, ठीक है, तो इसलिए इसे टेस्ट क्रॉस कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखो होमोजाइगस रिसेसिव दिखाया हुआ है, टेस्ट क्रॉस करके दिखाया हुआ है रिजल्ट का इंटरप्रिटेशन कि देखो ये होमोजाइगस रिसेसिव है और ये भी होमोजाइगस रिसेसिव है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्रॉस करके दिखाया हुआ है कि डोमिनेंट फिनोटाइप किस तरह से हम नोन करते हैं और पेरेंट्स का किस तरह से करते हैं, तो ये दिखाया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो लॉ ऑफ प्रिंसिप, अभी हमने पढ़े थे कि मेंडल्स के ना लॉ थे, ठीक है, तो उसके तीन लॉज जो है मेन है जिसे हम पढ़ेंगे। पहला लॉ है लॉ ऑफ डोमिनेंस, दूसरा लॉ है लॉ ऑफ सेग्रीगेशन और थर्ड लॉ है लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असोर्टमेंट, ठीक है। तो पहला लॉ हम पढ़ते हैं लॉ ऑफ डोमिनेंस, ठीक है, और इन लॉ या प्रिंसिपल्स को हम क्या बोलते हैं, लॉ ऑफ इनहेरिटेंस बोलते हैं। तो थ्री लॉस है, law of dominance, law of segregation, law of independent assortment, ठीक है। लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असोर्टमेंट ये याद रखिएगा थर्ड वाला, अभी आगे आएगा अभी। तो लॉ ऑफ डोमिनेंस में मतलब क्या है कि जो कैरेक्टर्स हैं वो कंट्रोल्ड होते हैं डिस्क्रीट यूनिट्स, जिसे हम फैक्टर्स बोलते हैं। जो ये है ना टी और टी, ये क्या है, फैक्टर्स है, <coughs> सॉरी फैक्टर्स पेयर्स में आते हैं। देखो यहाँ पे ये टी और टी पेयर में थे, ठीक है, ये भी टी और टी पेयर में थे, यानी कि ये जो फैक्टर्स हैं ये पेयर्स में होंगे, ठीक है। और जो डिसिमिलर पेयर होगा फैक्टर का वन मेंबर, वो डोमिनेट करेगा अदर पे। जैसे हमने ये करा था ना टोल और टोल का रिसेसिव से कराया था, फर्स्ट फीलियल में हमें क्या मिल रहा है, ये मिल रहा है। तो इसमें जो है ये जो टोल कैरेक्टर है इस पे जो है डोमिनेट कर रहा है, तो इसका मतलब जो कैरेक्टर है एक कैरेक्टर जो है दूसरे पे जो है डोमिनेट करेगा रिसेसिव वाले पे। तो यही था लॉ ऑफ डोमिनेंस, जिसका हमने रेशियो पहले ही कर चुके हैं, three is to one ratio आएगा फर्स्ट फीलियल में, ठीक है। सॉरी फर्स्ट फीलियल में सारे टोल आएंगे और सेकंड फीलियल में थ्री टू वन का रेशो आएगा। और ये मोनोहाइब्रिड क्रॉस था क्योंकि इसमें हमने एक ही कैरेक्टर लिया था। लॉ ऑफ सिग्रीगेशन क्या कहता है कि देखो ये मिक्स तो होते हैं, डोमिनेंट तो होता ही तो बोल रहा है, लेकिन वो आपस में मिक्सिंग नहीं होती उनकी, वो जब नेक्स्ट जनरेशन में जाते हैं तो अलग अलग हो जाते हैं, यानी कि हेट्रोजाइगेट कंडीशन में वो बेशक डोमिनेंट वाले का कैरेक्टर शो करते हैं, लेकिन वो अगली जनरेशन में अपना कैरेक्टर फिर से शो कर देते हैं, उसको हमने बोला लॉ ऑफ सिग्रीगेशन, यानी कि वो मिक्सिंग नहीं होती है, वो अपने कैरेक्टर को मेंटेन रखते हैं। अब देखो लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असोर्टमेंट अभी बाद में आएगा इसमें, तो तभी हम करेंगे, उससे पहले कुछ फिनोमिना अलग है, ये medelism में नहीं आते हैं, ठीक है, medelism को ये खारिज करते हैं, गलत साबित करते हैं। तो ये जो मेंडल के रूल्स पे नहीं चल रहे हैं वो थोड़े से टॉपिक दिए हुए हैं, तो इनको कर लीजिएगा, करेंगे इसको, क्योंकि ये, आ, हमारे Ncert में दिए हुए हैं, तो इनको हम कंप्लीट करेंगे। तो है एक है इनकम्प्लीट, इनकम्प्लीट डोमिनेंस, इसके नाम से ही पता लग रहा है कि डोमिनेंस तो होगा लेकिन इनकम्प्लीट होगा। कैसे होगा, देखो इसमें रेड करेक्टर लिया हुआ है एक फ्लावर का, जिसे हम फ्लावर को बोलते हैं स्नैपड्रैगन और एंटीहेनियम स्पीसीज का होता है, ठीक है। ये फ्लावर, इसको डॉग फ्लावर भी बोलते हैं।
तो इसमें रेड और व्हाइट कलर के फ्लावर लिए, इनका क्रॉस करा दिया आपस में। अब देखो लॉ ऑफ डोमिनेंस के अकॉर्डिंग ये रेड कलर का आना चाहिए था फर्स्ट जनरेशन में, लेकिन ये क्या है, इसके कैरेक्टर की मिक्सिंग होगी और ये कैसे कलर का आ रहा है, पिंक कलर का, यानी कि रेड कलर ने उसको डोमिनेट तो करा लेकिन आधा आधा डोमिनेट करा, मतलब कलर थोड़ा आया, ज़्यादा नहीं आया। लेकिन ये सेकंड जनरेशन में क्या है, देखो मिक्सिंग इसमें भी नहीं होती है, यानी कि लॉ ऑफ सिग्रीगेशन तो यहाँ पे वर्क कर रहा है, लॉ ऑफ डोमिनेंट वर्क नहीं कर रहा है। अब इसमें जब हम सेकंड जनरेशन में लिया तो देखो जो जीनोटाइपिक रेशो आया था ना, उसमें जीनोटाइपिक रेशो इसका भी सेम है, लेकिन इसका दोनों फिनोटाइपिक और जीनोटाइपिक रेशो क्या है, सेम है, क्योंकि ये रेड पिंक और व्हाइट दे रहे हैं, ठीक है। वहाँ पे क्या था, फिनोटाइपिक रेशो अलग था जीनोटाइपिक रेशो से, तो ये थोड़ा सा डिफरेंस है। एग्जाम्पल याद रखेंगे इसका, स्नैपड्रैगन, एंटीहेरनम और हम डॉग फ्लावर इसको बोलते हैं, ठीक है। और ये कंसेप्ट ऑफ डोमिनेंस को खारिज करता है, गलत साबित करता है, लेकिन कंसेप्ट ऑफ सिग्रीगेशन को सही साबित करता है, ठीक है। अब दूसरा कंसेप्ट है, ये भी Medelism में नहीं आता है, कोडोमिनेंस। कोडोमिनेंस का मतलब है कि हम दोनों एक दूसरे को एक्सप्रेस करेंगे, और सबसे अच्छा एग्जाम्पल है ब्लड ग्रुप का। देखो इसमें क्या होता है, ब्लड ग्रुप ए बी होता है, ठीक है। जब ब्लड ग्रुप ए बी होगा तो जो ब्लड ग्रुप ए है और ब्लड ग्रुप बी है वो दोनों अपने आप को दिखाएँगे, दोनों बताएँगे कि हम ए बी ब्लड ग्रुप है, हम ए या ए बी के ऊपर नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से जो है इसमें होता है और ये दोनों ही कैरेक्टर शो होते हैं। और जैसे कि ब्लड ग्रुप, ब्लड ग्रुप इसमें जो है एलील्स नोट भी प्रेजेंट होती है, नोट का मतलब जो ए या बी कोई नहीं होती है। तो इसमें देखो, इसमें पेरेंट्स का दिखाया हुआ है कि ए है तो ये ए दिखा रहा है, ए बी है तो ए बी दिखा रहा है, ए आई है तो ये ए दिखा रहा है, तो इस तरह से ये दिखाता है, और ए बी है तो बी दिखा रहा है। तो इसका मतलब क्या है, ये इनकम्प्लीट, इनकम्प्लीट डोमिनेंस, ठीक है। को डोमिनेंस का मतलब डोमिनेंस दोनों, दोनों केसेस में डोमिनेंस, अगर दोनों साथ में आए तो वो डोमिनेंस दिखाएँगे अपना, तो ये दिखाया है। एक मल्टीपल एलील्स का कंसेप्ट इसमें दिखाया हुआ है कि मल्टीपल एलील्स का कंसेप्ट इसमें दिखाया हुआ है, एबीओ ग्रुप भी मल्टीपल एलील का, और जो हमारा स्किन कलर है वो भी मल्टीपल एलील्स का, यानी कि एक जीन के थ्रू नंबर ऑफ मतलब कुछ जो जीन्स होती हैं एक पेयर नहीं होता, वो मोर देन पेयर होता है, उसके थ्रू करेक्टर्स जो हैं वो दिखाए जाते हैं, होते हैं ये सब। तो independent inheritance of two gene, अब देखो ये हमने मोनो हाइब्रिड क्रॉस करा था ना, ये हम करेंगे di hybrid cross, di hybrid cross. Mono hybrid cross में क्या था कि हम एक कैरेक्टर लिया था एक टाइम पे, अब हम दो कैरेक्टर लेंगे, जैसे कि हमने ये आर आर वाई वाई ले लिया, यानी कि राउंड एंड येलो ले लिया हमने, राउंड एंड येलो ले लिया, तो यहाँ पे क्या आएँगे, रिंकल्ड और ग्रीन, ठीक है। तो ये सीड, सीड शेप और ले लिया हमने, ठीक है, और सीड कलर ले लिया, तो राउंड, राउंड की कलर राउंड होगी और येलो कलर की होगी, और ये क्या होगी, रिंकल्ड होगी, और कौन सी होगी, ग्रीन कलर की होगी। तो हमने दो करेक्टर ले लिए, जब हम दो करेक्टर एक साथ लेते हैं उनका क्रॉस कराते हैं तो उसको बोलते हैं हम डाई हाइब्रिड क्रॉस। तो ये कराएँगे हम मैथमेटिक्स, इसमें थोड़ा सा मैथमेटिक्स का रोल होता है, तो जब हम इनका कराएँगे क्रॉस तो हमें फर्स्ट फीलियल में जो है हमें राउंड येलो सीड मिल जाएगी, यानी कि यहाँ पर भी क्या हुई है, यहाँ पर भी डोमिनेंट कैरेक्टर को शो हुआ। फिर इसकी सेल्फिंग होएगी, सेल्फिंग हम पुनेट स्क्वायर से करते हैं, और इसके बाद आप रेशियो जो आपको आएगा, ये इंपॉर्टेंट है याद रखने वाला, nine is to three is to three is to one का रेशियो आएगा।
ठीक है, तो ये कुछ थे जो medelism के अकॉर्डिंग नहीं चलते हैं और डाई हाइब्रिड क्रॉस medelism के अकॉर्डिंग है। अब हम पढ़ेंगे थर्ड लॉ जिसका नाम है law of independent assortment. Independent assortment क्या कहता है कि वो जो भी कैरेक्टर है ना वो ऐसा नहीं है, देखो डाई हाइब्रिड क्रॉस में दो कैरेक्टर साथ लिए गए थे, दो कैरेक्टर कौन से थे, राउंड एंड येलो थे कैरेक्टर्स थे। अब ये कहता है कि राउंड हमेशा येलो के साथ नहीं जाएगा, राउंड ग्रीन के साथ भी हो सकता है। तो ये जो कैरेक्टर्स हैं अपने आप में इंडिपेंडेंट हैं, ऐसा नहीं है कि पेयर में ही चलेंगे ये कैरेक्टर, हमने पेयर में लिए तो पेयर में नहीं चलेंगे, राउंड और येलो की जगह राउंड और ग्रीन भी हो सकता है। देखो यहाँ पे देखो ये कैरेक्टर्स आपको दिखाए हुए हैं, ठीक है, तो देखो ये यहाँ राउंड और ग्रीन दिखाए हुए हैं, ठीक है, राउंड और ग्रीन दिखाए हुए हैं, तो ये राउंड और येलो हमने लिया था, लेकिन अब यहाँ पे क्या आ रहा है, राउंड और ग्रीन आ रहा है। इसी तरह से देखो यहाँ पे क्या है, रिंकल्ड और येलो, तो इसका मतलब जो कैरेक्टर्स हैं ये इंडिपेंडेंट हैं, पेयर में नहीं है, तो इसको हम बोलते हैं लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट, ठीक है। इसी से मैंने आपको बता दिया, ये इसी कैरेक्टर से, ठीक है। अब chromosomal थ्योरी ऑफ inheritance क्या है, chromosomal थ्योरी ऑफ inheritance क्या है, देखो मेंडल ने जो बताया था हमें कि inheritance of characters बताया था, लेकिन इसकी जो थ्योरीज थी उसको बिल्कुल ही खारिज कर दिया था। अभी क्यों उसको खारिज कर दिया था, क्योंकि उस समय पे जो मैथमेटिक्स था ना साइंस के अंदर, बायोलॉजी के अंदर, उसे साइंटिस्ट समझ नहीं पा रहे थे। दूसरा उस वक्त पे ना मतलब जो ये हमारे एंसेस्टर्स की थ्योरी दी थी ना डार्विन ने कि मतलब हम एंसेस्टर्स जो थे, हमारे पूर्वज जो थे वो बंदर थे, तो वो उसके ऊपर घमासान मचा हुआ था। तो साइंटिस्ट ने, इन्होंने भेजा भी था अपनी थ्योरी को, लेकिन जो इनके एक्सेप्शन थे ना कुछ केसेज में, उसको देख करके साइंटिस्ट ने बोला नहीं तुम्हारी थ्योरी तो गलत है, तो इनको बिल्कुल ही अनरिकोगनाइज कर दिया गया। एक तो बायोलॉजिस्ट जो मैथमेटिक्स की बातें कर रहा है और हाँ तब के बायोलॉजिस्ट को ये बात बिल्कुल नहीं समझ में आ रही थी, तो फिर उनकी डेथ भी हो गई, अनरिकॉग्नाइज्ड रहे टिल 1900। उसके बाद तीन साइंटिस्ट आए, हुगो डी व्रीस, टसरमार्क और कार्ल कॉर्निस, ठीक है। ये तीनों साइंटिस्ट आए, अलग-अलग जगह इन्होंने मेंडल के ऊपर, medelism जो था उन्होंने उसके ऊपर वर्क किया उन्होंने, और इनको बताया कि ये सही है कि inheritance होता है कैरेक्टर्स का, और जो मेंडल ने तीनों ला दिए ये भी बिल्कुल सही है, ठीक है। और उस समय पे ना क्रोमोसोम्स की भी खोज हो रही थी, ठीक है। सटन एंड बोवरी जो थे वो क्रोमोसोम की खोज कर रहे थे, तो उन्होंने chromosomal थ्योरी ऑफ inheritance भी दी, और उन्होंने बताया कि जो मेंडल के कैरेक्टर्स थे ना वो कहीं-कहीं क्रोमोसोम्स की तरह काम कर रहे थे, और जैसे क्रोमोसोम पेयर में मिलता है ऐसे मेंडल के कैरेक्टर भी पेयर करते हैं। तो इन, इन तीनों की बात ये तीनों साइंटिस्ट 1900 में हुगो डी व्रीस, कार्ल कोनस और टसरमार्क ने रिकॉग्नाइज करा दिया एक तो कि मेंडल बिल्कुल सही था, ठीक है। ऊपर से उसके बाद सटन एंड बोवरी की chromosomal थ्योरी ऑफ inheritance आ गई कि जो जैसे मेंडल के फैक्टर वर्क करते हैं ऐसे ही क्रोमोसोम भी वर्क करता है, ठीक है। अब इसमें क्या सिमिलरिटीज थी जरा एक बार देख लेते हैं। बिहेवियर ऑफ क्रोमोसोम्स में देखो जीन्स भी पेयर्स में होते हैं, क्रोमोसोम्स भी पेयर में होते हैं, ठीक है।
Segregated at the time of gamete formation, ये भी सेग्रीगेट होते हैं at the time of gamete formation. Independent pair independently होता है, वन पेयर सेग्रीगेट होता है, ये सिर्फ इसका डिफरेंस है, ठीक है। तो ये कॉलम वन जो है जीन के लिए है और कॉलम बी जो है वो क्रोमोसोम्स के लिए है, ठीक है। तो ये इसमें दिखाया हुआ है कि क्या पॉसिबिलिटी है, क्या प्रोबेबिलिटी होगी मियोसिस के टाइम पे, ठीक है। ये हम आगे पढ़ेंगे मियोसिस के वगैरह। और इन्होंने जो काम किया था क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इसमें Inheritance में, उन्होंने ये हाउस फ्रूट फ्लाई जो थी उस पर काम किया था, ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर पे। इसमें जो होते हैं एट क्रोमोसोम्स नंबर होते हैं, ये याद रखिएगा। और इसको क्यों इन्होंने एज ए मटेरियल लिया था लेबोरेटरी में, क्योंकि एक तो इसका लाइफ स्पेन बहुत कम था, ऊपर से इसका जो मेल और फीमेल था वो बड़े आसानी से रिकॉग्नाइज हो रहा था, और इसका लाइफ साइकिल भी जल्दी से दो वीक में कंप्लीट हो जाता है, तो उससे बहुत सारी प्रोजेनी भी प्रोड्यूस होती हैं, तो उस पर वर्क करना आसान था और रिजल्ट जल्दी मिल रहे थे, इसलिए सटन बोवरी ने इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट किया था, ठीक है। अब देखो, अब ये ना लिंकेज और रिकॉम्बिनेशन <coughs> सॉरी लिंकेज और रिकॉम्बिनेशन जो है ये दोनों ही अलग टॉपिक है, Medelism से क्रोमोसोमल ऑफ थ्योरी, ये बिल्कुल इसको खारिज करते हैं। लिंकेज कहता है कि कुछ जीन ना आपस में लिंक्ड होती हैं, ठीक है। मतलब जैसे मान लो कोई जीन ए है वो बी के साथ लिंक्ड है, तो ये उसी के साथ चलेगी, ये अलग नहीं होगी, ठीक है। लेकिन उसके बाद उन्होंने ये बोला कि भाई ये काम किया था इन्होंने मॉर्गन ने, ठीक है। मॉर्गन ने ड्रोसोफिला मेलानोगेस्टर पे काम किया था, क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ Inheritance दी थी सटन एंड बोवरी ने, ठीक है। तो उन्होंने बोला कि भाई कुछ ना लिंक्ड होती हैं जीन, वो आपस में लिंकेज शो करती हैं और वो उनके जो चांसेस होते हैं नए रिकॉम्बिनेशन बनाने के वो कम होते हैं। मतलब ये जो ज़्यादा अच्छे से लिंक्ड होंगी वो रिकॉम्बिनेशन नहीं बनाएंगी। अब जैसे ये ए बी टाइप है, ठीक है, और ये ए बी टाइप है, तो ये कहने कि भाई ये ए बी जो है ना, ये ए बी साथ साथ चलेगी, ठीक है, लिंक्ड जीन है ये। लेकिन उन्होंने कहा कुछ ना नए रिकॉम्बिनेशन भी बनाती है, नए रिकॉम्बिनेशन भी बना जा, बना देती है। तो रिकॉम्बिनेशन बनाने की जो कैपेसिटी होती है वो डिपेंड करती है कि कितने अच्छे से वो बॉन्डेड है। तो ये लिंकेज और रिकॉम्बिनेशन था कि मतलब अगर लिंकेज ज़्यादा अच्छे से होगा तो रिकॉम्बिनेशन कम बनेंगे, और अगर लिंकेज अच्छा नहीं होगा तो क्या होगा, जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर का कि ये पेरेंटल है, ये वाइल्ड टाइप है, तो एफ वन जनरेशन में क्या है, वाइल्ड टाइप बना और ये येलो वाइट बन गया, ठीक है। और जो पेरेंटल था उसका, पेरेंटल जो था उसका 98.7% आया और रिकॉम्बिनेंट जबकि 1.3% आया सिर्फ, ठीक है। जबकि रिकॉम क्रॉस बी अगर हमने कराया तो देखो पेरेंटल इसमें 62.8 आया, जबकि रिकॉम्बिनेंट कितना आया 37.2 आया। तो ये था ये रिकॉम्बिनेशन जिसमें कैपेसिटी कम होगी, जो हाईली लिंक्ड जीन होंगी वो जो है लिंक्ड फॉर्म में ही रहेंगी, उनका रिकॉम्बिनेशन जो है वो जल्दी से नहीं आएगा। एक मिनट, तो नेक्स्ट है पॉलीजेनिक Inheritance. तो इसमें क्या है पॉलीजेनिक Inheritance में, इसमें क्या है कि एक ये जो है मेंडल के जो कैरेक्टर्स है इसको डिस्क्राइब नहीं करती है। ह्यूमन स्किन स्किन कलर है उसके लिए मान लो थ्री जीन्स हैं ए बी सी, ये कंट्रोल करती हैं, ठीक है। तो ये ए बी सी जब कंट्रोल करेंगी तो इनका जो है डिफरेंट डिफरेंट पॉलीजेनिक Inheritance का मतलब होता है कि अल्टरनेट फॉर्म्स में प्रेजेंट होती हैं और जो उसके कैरेक्टर्स को ना एक मैनी ट्रेट्स को जो है वो वो करती हैं, मतलब एक ट्रेट को नहीं करती हैं कि वेदर कि भाई ब्लैक, अगर ये इसमें पर्सन अगर ब्लैक होगा तो सिर्फ वाइट ही होगा, ठीक है, ऐसा नहीं है, डार्क ब्राउन भी हो सकता है, ब्राउन भी हो सकता है, ठीक है, स्किन कलर मतलब थोड़ा लाइट कलर का भी हो सकता है ब्राउन से। तो ये डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के मतलब एक जो जीन होती है ना वो कई कैरेक्टर्स जो है वो शो करती है, तो इसको बोलते हैं पॉलीजेनिक Inheritance. और ह्यूमन कलर्स का बहुत अच्छा एग्जाम्पल आप देखते हो, इतने सारे कैरेक्टर हैं। एक कंसेप्ट है इसमें लियोट्रॉपी का। तो लियोट्रॉपी क्या होती है, मान लो कि कोई भी इफेक्ट है जीन का, ठीक है, सिंगल फिनोटाइप और ट्रेट है, ठीक है, जबकि जो सिंगल जीन है वो मल्टीपल फिनोटाइप एक्सप्रेशन अगर शो करे तो उसको बोलते हैं लियोट्रोपिक जीन, ठीक है। और लियोट्रोपिक जीन जो है डिफरेंट मेटाबॉलिक पाथवे में काम करती है। एग्जाम्पल है उसका डिसीज फिनाइल कीटोन्यूरिया जो ह्यूमन के अंदर होता है, ठीक है, म्यूटेशन हो जाता है इस जीन के अंदर, फिनाइल एनिलाइल हाइड्रोक्साइल बना देता है और सिंगल जीन म्यूटेशन भी इसको बोलते हैं। तो लियोट्रॉपी क्या होती है कि जो फिनोटाइपिक एक्सप्रेशन है, जो एक जीन है वो डिफरेंट जो फिनोटाइपिक एक्सप्रेशन है उसको शो करती है, तो उसको बोलते हैं हम लियोट्रॉपी, ठीक है। और ये जो हमने बताया था डिसीज जो बताया था, इसमें मेंटल रिटार्डेशन हो सकती है, रिडक्शन हो सकता है हेयर में, स्किन पिगमेंटेशन हो सकती है, लाइक that. अब सेक्स डिटर्मिनेशन देखो, अब आप लोग ह्यूमन के बारे में तो हर कोई जानता है कि एक्स और वाई से हम ह्यूमन को डिटरमाइन करते हैं, तो ह्यूमन को बताने की ज़रूरत तो है नहीं कि अगर एक्स वाई है तो ये ही मेल है और अगर एक्स एक्स है तो ये फीमेल है, ठीक है, ठीक है। ऐसे ही जो सम इंसेक्ट है उनके केस में भी ऐसी होता है कि जो एक्स वाई है वो मेल है और जो एक्स एक्स है वो फीमेल है। लेकिन कुछ केसेस में क्या होता है कि एक्स ओ कंडीशन भी होती है, इसका मतलब क्या है कि क्रोमोसोम नहीं है, तो ये क्या होता है मेल, और जिसमें एक्स एक्स होता है वो क्या होता है फीमेल, लाइक that. लेकिन बर्ड्स के केस में बिल्कुल अपोजिट होता है। बर्ड के केस में क्या होता है जेड डब्ल्यू और जेड जेड की कंडीशन होती है, तो इसमें जेड डब्ल्यू वाला यानी कि जो हेट्रोजाइगनस कंडीशन है वो फीमेल की होती है, ठीक है, हेन की होती है, और जो जेड जेड होमोजाइगस कंडीशन है, ठीक है, जो होमोजाइगस कंडीशन है वो होमोजाइगस कंडीशन किसकी होती है, वो मेल की होती है। तो बर्ड के केस में ये उल्टा होता है, बाकी सारे केसेस में क्या होता है मेल हेट्रोजाइगस होता है और फीमेल होमोजाइगस होती है, तो ये याद रखना है। और सम इंसेक्ट्स जैसे कि हमने एक्स ओ वाली कंडीशन पढ़ी थी, तो एक्स ओ वाली कंडीशंस आप सबको पता है, इसमें जो बी होती है, मधुमक्खी जो होती है, उसमें ये कंडीशन देखने को मिलती है, ठीक है। और ये जो कंडीशन मैंने आपको बताई थी बर्ड के केस में जो मैंने बताई थी उसको फीमेल हेट्रोगैमेटी बोलते हैं, ठीक है, सिर्फ इसी केस में होती है। और determination of sex of human मैंने बता दिया था कि एक्स एक्स क्रोमोसोम्स होते हैं, तो ये तो बड़ा सिंपल है, इसके अंदर हम नहीं जाएंगे। अब sex determination in honey bee में चले जाओ, तो हनी बी में तीन तरह के होती हैं कंडीशन, तो वो मैं बता देती हूँ। देखो इसमें क्या होती है कि एक तो <clears throat> मेल होते हैं और एक फीमेल होते हैं, दो तो ये होते ही होते हैं इस केस में, ठीक है। एक होती है इनकी क्यून बी, ठीक है। तो क्यून बी जो बनती है वो भी मैं बताऊंगी कैसे बनती है। देखो तो देखो तो ये जो मेल है, ठीक है, ये ड्रोन होते हैं, मेल क्या होते हैं, ड्रोन होते हैं, और जो फीमेल होती हैं ये वर्कर होती हैं, और इसी से जो है क्यून बनती है। तो वर्कर और क्यून जो है वो क्या होंगी, वो उन उनके अंदर क्या होएगा कि वो फीमेल होंगी, उनके पास डबल क्रोमोसोम्स प्रेजेंट होंगे, यानी कि एक्स एक्स कंडीशन प्रेजेंट होंगी, किसके ऊपर, क्यून के और वर्कर के। लेकिन जो मेल होते हैं उनमें क्या होता है कि इसका एक ही गेमिट चला जाता है और वो बिना फर्टिलाइज करे क्या बना देता है, वो पूरा ऑर्गेनिज्म बना देता है। और जब ये एक ही गेमिट बनाता है ना कंडीशन में, तो वो मेल बनता है और ये ड्रोन होते हैं, जो ये कंडीशन होती है ड्रोन होती है। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि जो फीमेल होती है और जो मेल बनाती है, मेल का कोई फादर नहीं होता है, ठीक है। क्यों नहीं होता है उसका फादर? क्योंकि फीमेल अकेली ही उसको जनरेट कर देती है। अब आप पूछोगे वर्कर और भाई क्यून में क्या फ़र्क है, क्योंकि ये दोनों ही फीमेल है। तो एक्चुअली में क्या है, इनकी खाने की पे फ़र्क पड़ता है कि जो क्यून होती है वो रॉयल जेली पर उसको रखते हैं, तो इसलिए वो क्यून बन जाती है, ठीक है। तो ये कंडीशन होती है, बाकी इनके सेक्स डिटर्मिनेशन में कोई कंडीशन नहीं होती। तो इस तरह से जो है हनी बी का सेक्स होता है, यानी कि जो मेल होता है वो सिर्फ मदर ही जनरेट कर सकती है, उसमें उसके फादर की ज़रूरत नहीं होती। तो उनके फादर नहीं होते हैं जो मेल जनरेट होते हैं, लेकिन ग्रैंड फादर हो सकते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है म्यूटेशन। तो म्यूटेशन क्या होगी? म्यूटेशन एनवायरनमेंट की वजह से भी हो सकती है और जीन अल्टरेशन की वजह से भी होती है। कभी कभी क्या होता है, डिलीशन हो जाता है जीन्स का, ठीक है, या तो गेन हो जाता है, जिसे इंसर्जन या डुप्लीकेशन बोलते हैं डीएनए में, ठीक है, छोटे से पार्ट का। तो इसकी वजह से एबनॉर्मलिटीज आ जाती हैं, ठीक है। और ये जो होता है ना लॉस और गेन, इसको ही हम जीन म्यूटेशन बोलते हैं, ठीक है। जब एक सिंगल जीन पे होता है तो उसको हम सिंगल जीन म्यूटेशन बोलते हैं, ठीक है। और इसमें डिलीशन और इंसीजन होता है और जिसके साथ जो है फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन भी हो जाता है, होता है। तो ये ये थोड़ा ही दिया हुआ है म्यूटेशन के बारे में, तो इसमें फिर उसके बाद दिया हुआ है genetic disorder, that is the pedigree analysis. Pedigree analysis में क्या है कि हम जो पूरा आ, किसी भी जनरेशन के बारे में पूरा पढ़ते हैं, ठीक है, उनमें क्या डिसऑर्डर आए, पूरी फैमिली के बारे में जानते हैं, उसके ट्रेट्स के, उसके एंसेस्टर्स के बारे में, और देखते हैं कि किसका जीन किससे आया और ये डिसेबिलिटी किससे आई, किस कोई भी प्रॉब्लम है किससे आया, ठीक है। अब कुछ मेंडेलियन डिसऑर्डर दिए हुए हैं इसमें, कुछ मेंडेलियन डिसऑर्डर दिए हुए हैं जैसे कि हीमोफीलिया है, सिस्टिक फाइब्रोसिस है, सिकल सेल एनीमिया है, कलर ब्लाइंडनेस है, फिनाइल कीटोन्यूरिया है, थैलेसीमिया है। अब इसको हम एक एक करके पढ़ते हैं कि ये मेंडेलियन कैरेक्टर कौन से हैं। जैसे कि कलर ब्लाइंडनेस है, इसमें क्या है, कलर नहीं दिखाई देता, ठीक है। अब कलर नहीं दिखाई देता, ये सेक्स लिंक्ड रिसेसिव डिसऑर्डर है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, रेड या ग्रीन कलर में दिक्कत होती है, वो पहचान नहीं पाता, ठीक है। और ये किस वजह से होता है, क्योंकि ये सर्टेन जीन्स होती हैं जो एक्स क्रोमोसोम से प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। तो ये मोस्टली जो है it occur eight percent of mole male और फीमेल में सिर्फ जीरो पॉइंट फोर परसेंट। क्यों होता है, क्योंकि देखो दो क्रोमोसोम्स होते हैं, अगर इस एक, एक एक्स क्रोमोसोम पर भी होगा तो फीमेल के पास दूसरा भी एक्स क्रोमोसोम्स है, तो ये इसको डोमिनेट कर लेगा, ये नहीं मतलब ये दिखाई नहीं देगा कि भाई इसको कलर ब्लाइंडनेस है, वो हेट्रोजाइगेटिक कंडीशन में होगी लेकिन कलर ब्लाइंडनेस शो नहीं करेगी, कैरियर हो सकती है वो। लेकिन अगर मेल में एक एक्स क्रोमोसोम चला गया, एक वाई क्रोमोसोम है, तो ये तो पूरा शो कर देगा ना अपना एक्सप्रेशन। तो मेल में ये जो है हेट्रोजाइगेटिक कंडीशन में जो है ये शो करता है अपना कैरेक्टर, ठीक है। तो फीमेल कैरियर होती है, ठीक है, और बहुत कम, बहुत कम कैसे, जब दोनों ही एक्स क्रोमोसोम्स में मान लीजिए उसके कल-, कलर ब्लाइंडनेस वाले जीन है तो ही जो है फीमेल जो है वो कलर ब्लाइंडनेस हो सकती है, अदरवाइज हेट्रोजाइगेटिक कंडीशन में कलर ब्लाइंड फीमेल नहीं होगी। एक मिनट, अब हीमोफीलिया क्या है, ये सेक्स लिंक्ड, ये भी सेक्स लिंक्ड रिसेसिव है और इसमें ना फीमेल अनइफेक्टेड रहती है, कैरियर रहती है। हीमोफीलिया में क्या होता है कि अगर कट लग गया कहीं पर भी तो क्लोटिंग नहीं होती, उससे ब्लड बहने की वजह से डाई हो जाएगा। और ये मोस्टली मेल होते हैं क्योंकि हेट्रोजाइगेट कंडीशन में होते हैं। सो होमोजाइगस इसमें होम इसमें क्या होता है, एक ही एक्स होता है और जो फीमेल होती है वो होमोजाइगस कंडीशन में होती है, तो ये कैरियर हो सकती है क्योंकि अगर दोनों इसके क्रोमोसोम्स हुए तो फिर ये डाई हो जाएगी, तो आगे प्रोजेनी पैदा नहीं कर पाएगी, तो उसे हेट्रोजाइगस कंडीशन में हमेशा मिलती है और ये इफेक्टेड नहीं होती है, इसका सिर्फ मेल ही इफेक्टेड होता है। और ये जो क्यून थी विक्टोरिया, उसकी पेडिग्री में ये चीज़ देखने को मिली थी, उसके डिसेंडेंट को ये चीज़ देखने को मिली थी। तो जो मेल जो था वो जिंदा नहीं रह पाता है अपनी लेटर स्टेज में। नेक्स्ट है सिकल सेल एनीमिया। तो सिकल सेल एनीमिया क्या होता है, ये ऑटोसोम लिंक्ड रिसेसिव ट्रेट है। अब, अब तक जो दो थे वो जो हीमोफीलिया वगैरह हमने पढ़े थे ये सेक्स लिंक्ड थे, ये एक्स क्रोमोसोम से लिंक्ड थे, ठीक है, कलर ब्लाइंडनेस और हीमोफीलिया। ये जो है सिकल सेल एनीमिया ये ऑटोसोम लिंक्ड रिसेसिव ट्रेट है, ठीक है। अब इसमें भी यही होगा, हेट्रोजाइगस कंडीशन में नहीं होगा और होमोजाइगस कंडीशन में जो होगा, इसमें क्या होता है कि जो जीन्स होती है वो सिकल शेप्ड की हो जाती है। और इसमें क्या होता है कि इस, इस, इसका, इसमें कैसे इफेक्ट होता है, इसमें क्या होता है, defect cause by the substitution of glutamic acid. और ग्लूटामिक एसिड किस में सब्स्टिट्यूट हो जाता है, एक मिनट, ग्लूटामिक एसिड किस में हो जाता है, वेलिन में, ठीक है, ग्लूटामिक एसिड बाय वेलाइन, ठीक है। ग्लूटामिक एसिड किससे हो जाता है सब्स्टिट्यूट, वेलाइन से। कहाँ पर, sixth position of beta globin chain of haemoglobin molecule. तो इस सब्स्टिट्यूशन की वजह से जो है ग्लोबिन रिजल्ट में क्या होता है, बेस सब्स्टिट्यूशन हो जाता है सिक्स्थ पोजीशन पे, और ये क्या होता है, जी ए की जगह क्या लग जाता है, जी यू यू लग जाता है, ठीक है। यानी कि ग्लूटामिक एसिड किससे चेंज हो जाता है, वेलाइन से चेंज हो जाता है। तो इसकी वजह से क्या है, हीमोग्लोबिन म्यूटेंट हो जाता है और उसकी शेप्स भी कैसी हो जाती है, चेंज हो जाती है, सिकल शेप हो जाती है, ठीक है, जबकि बाइकॉनकेव होती है, ठीक है।
तो इसकी वजह से क्या है, इसमें ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी कम हो जाती है और इस कंडीशन को बोलते हैं सिकल सेल एनीमिया, ठीक है। अब है नेक्स्ट फिनाइल कीटोनूरिया। तो फिनाइल कीटोनूरिया में आप देखोगे ये इनबोर्न मेटाबॉलिज्म, ये इनबोर्न एरर है मेटाबॉलिज्म में, ठीक है। ऑटोसोमल रिसेसिव ट्रेट भी बोलते हैं। अब इसमें क्या होता है, अफेक्टेड इंडिविजुअल जो है एक एंजाइम लैक होता है इसमें, जो कि अमीनो एसिड फिनाइल एनिलिन को ट्रायोसिन में कन्वर्ट करता है। अब फिनाइल एलेनिन को ट्रायोसिन में कन्वर्ट करने वाला एंजाइम नहीं होता है इस कंडीशन में, तो रिजल्ट क्या होता है कि जो फिनाइल एनिलाइन है वो एक्यूमुलेट होने लग जाती है या फिर कन्वर्टेड हो जाती है फिनाइल पायरुविक एसिड में और इसके डेरिवेटिव्स में। अब इसकी वजह से क्या है, इसका एक्यूमुलेशन ब्रेन में होता रहता है। अब ब्रेन में होने की वजह से मेंटल रिटार्डेशन हो जाती है, ठीक है। अब इसमें यूरिन में भी निकलना शुरू हो जाता है क्योंकि एक्यूमुलेशन बहुत ज़्यादा हो जाता है इसका, तो इससे किडनी की जो कैपेसिटी है वो भी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो इसमें बेसिकली क्या है कि जो फिनाइल एनिलिन है वो ट्रायोसिन में कन्वर्ट होती है, लेकिन ये जो एंजाइम है इसके लेक होने की वजह से ये किस में फिनाइल एनिलाइन किसमें हो जाती है, या तो एक्यूमुलेट हो जाती है या फिर पायरुविक एसिड में कन्वर्ट हो जाती है, जिसकी वजह से वो ब्रेन में मेंटल रिटार्डेशन कर देते हैं, ठीक है। तो मेटाबॉलिक की, की वजह से होता है और ऑटोसोमल रिसेसिव ट्रेट होता है। अब है थैलेसीमिया, ठीक है। थैलेसीमिया क्या है, ये भी एक autosome linked recessive blood disease है जो कि ट्रांसमिटेड होता है पेरेंट्स से लेकर ऑफस्प्रिंग को, ठीक है। बोथ द पार्टनर्स जो है अनइफेक्टेड रहते हैं करियर के, अगर वो हेट्रोजाइगस कंडीशन में है, ठीक है। तो हेट अगर होमोजाइगस कंडीशन में है सब तभी जो है ये इफेक्टेड होंगे, ठीक है। और ये किसकी वजह से होता है, म्यूटेशन और deletion of ultimately result in the reduce rate synthesis of one globin chain, ठीक है। ग्लोबिन मतलब हीमोग्लोबिन की चेन में, ठीक है, अल्फा या बीटा चेन में किसी भी में म्यूटेशन हो जाए, डिलीशन हो जाए, तो उस वजह से होता है। और इसमें क्या होता है, एबनॉर्मल हीमोग्लोबिन बन जाता है, ठीक है। एनीमिया सिकल सेल में भी ये था, लेकिन सिकल सेल में पर्टिकुलर बताया हुआ था कि ग्लूटामिक एसिड वाले लाइन से चेंज होता है, ठीक है। इसमें ग्लोबिन चेन में जो है डिलीशन होता है, ठीक है, उसमें चेंज था, लेकिन इसमें क्या है, डिलीशन है, ठीक है। इससे जो है डिसीज हो जाता है और ये जो है ना चेन ऑफ हीमोग्लोबिन जो है मोलिक्यूल की वो इफेक्ट हो जाती है और इसको हम बोलते हैं अल्फा थैलेसीमिया, जिससे क्या होता है production of alpha globin chain, ठीक है। अब जो ये है कंट्रोल किससे होती है, two closely linked genes H B A one और एच बी ए टू से, ठीक है, सिक्सटीन क्रोमोसोम्स में दोनों पेरेंट्स के, ठीक है। तो ये हो जाता है, इसमें भी ब्लड का बड़ा रोल है, तो इसमें भी एनीमिया हो जाता है, ठीक है, जो ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी कम हो जाती है, ठीक है, और ग्लोबिन चेन की वजह से होता है। तो दोनों में डिफरेंस करना बहुत ज़रूरी है, थैलेसीमिया में और दूसरा सिकल सेल एनीमिया में। तो ये ध्यान रखना है, ये डिलीशन की वजह से होता है, इसमें म्यूटेशन होती है, उसमें भी म्यूटेशन होती है लेकिन उसमें चेंज होता है ग्लूटामिक एसिड वेलाइन में, ठीक है। अब हम करेंगे, ये तो मेंडेलियन डिसऑर्डर थे, अब हम करेंगे chromosomal disorder. तो chromosomal disorder में क्या होती है कि एन्यूप्लोइडी हो सकती है। एन्यूप्लोइडी में क्या होता है, गेन और लॉस ऑफ क्रोमोसोम्स। और पॉलीप्लोइडी का मतलब क्या होता है कि क्रोमोसोम्स का जो पूरा सेट है वो ही जो है वो इंक्रीज हो गया है, टू से थ्री सेट हो गया है, फोर सेट हो गया, लाइक that, ठीक है, बढ़ गया है क्रोमोसोम्स लाइक that. कि ह्यूमन के ह्यूमन के कितने हैं, भाई 46 क्रोमोसोम्स होते हैं, यानी कि 23 पेयर्स हैं, 22 पेयर ऑटोसोम्स के होते हैं और वन पेयर जो होता है वो सेक्स क्रोमोसोम्स का होता है, ठीक है। तो अब उसमें अगर चेंज आ जाएगी तो देखो ये डाउन सिंड्रोम का दिखाया हुआ है, ठीक है। तो इसमें देखो, इसमें क्या होता है, कभी-कभी ट्रायोसोमी हो जाती है। ट्रायोसोमी मतलब तीन क्रोमोसोम्स प्रेजेंट हो जाते हैं एक की जगह, यानी कि अगर आ, हमारे पास तेईस छियालीस क्रोमोसोम्स हैं तो सैंतालीस क्रोमोसोम्स प्रेजेंट हो गए, तो ट्रायोसोमी होगी किसी एक क्रोमोसोम्स में। तो हम पहले पढ़ेंगे डाउन सिंड्रोम। डाउन सिंड्रोम में क्या होता है, ये जेनेटिक डिसऑर्डर है। इसमें क्या होता है, ट्रायोसोमी हो जाती है। किस पे हो जाती है, ये क्रोमोसोम नंबर याद रखना है, ट्वेंटी वन क्रोमोसोम में ट्रायोसोमी हो जाती है, एक क्रोमोसोम जो है बढ़ जाता है। और इसे लैगडाउन लैगडोन डाउन ने डिस्कवर किया था 1866 में, इसलिए इसे डाउन सिंड्रोम भी बोलते हैं, ठीक है। तो इसका जो पोस्चर है, इसमें क्या होता है, शॉर्ट स्ट्रेचर्ड हो जाता है, small round head, furrow tongue, partially open mouth, palm जो है बोर्ड ब्रॉड हो जाती है, physical and psychomotor mental retardation हो जाती है। देखो इसमें दिखाया हुआ है, ये डाउन सिंड्रोम का कैरेक्टर है, ठीक है। ये ऊपर ये दिखाया हुआ है, ये ये डाउन सिंड्रोम का इफेक्टेड पर्सन दिखाया हुआ है, ये डाउन सिंड्रोम का, ठीक है। अब नेक्स्ट हम करेंगे क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम। क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में क्या होता है, ये जेनेटिक डिसऑर्डर है, ठीक है। ये भी जेनेटिक डिसऑर्डर था, लेकिन कौन से क्रोमोसोम्स में, 21 में। ये किसमें है, सेक्स क्रोमोसोम्स में। इसमें क्या होता है, क्रोमोसोम्स के कार्योटाइप ये 47 हो जाता है, यानी कि एक एक्स को क्रोमोसोम्स ना इसमें बढ़ जाता है, ठीक है। एक एक्स क्रोमोसोम इसमें बढ़ जाता है, इसके जो क्रोमोसोम नंबर 47 हो जाते हैं और क्या हो जाता है ये एक्स एक्स वाई, इसमें भी 47 हो जाते हैं, लेकिन इसमें ट्रायोसोमी कहाँ होती है, 21 क्रोमोसोम में। इसमें कहाँ होती है, सेक्स क्रोमोसोम्स में। तो इसमें क्या है, फेमिनाइन कैरेक्टर ज़्यादा डेवलप हो जाते हैं, ठीक है, जिस कंडीशन को गिनो गाइनोकोमास्टिया भी बोलते हैं, ठीक है। और ये जो इंडिविजुअल होते हैं ये स्टेराइल होते हैं, ठीक है, ये अपने जैसे यंग वंस प्रोड्यूस नहीं कर सकते। अब देखो टर्नर सिंड्रोम में क्या है, ये भी इसमें भी जो है सेक्स क्रोमोसोम्स में गड़बड़ हो रही है, लेकिन इसमें क्या था क्लाइनफेल्टर में, इसमें एक क्रोमोसोम्स इंक्रीज हो रहा था, इसमें एक क्रोमोसोम्स माइनस हो जाएगा, यानी कि इसमें 45 क्रोमोसोम्स, इसमें क्या है एक वाई क्रोमोसोम्स नहीं होता। तो जो है जो फीमेल कैरेक्टर है वो रूडिमेंट्री होते हैं, स्टेराइल होते हैं, और ये भी जो है वो स्टेराइल होते हैं, यंग अपने जैसे प्रोड्यूस नहीं कर सकते, रिप्रोडक्शन नहीं कर सकते। तो सेकेंडरी सेक्सुअल जो कैरेक्टर्स हैं वो रूडिमेंट्री होते हैं, ठीक से डेवलप नहीं हो पाते। तो ये तीन सिंड्रोम है, जिसमें से दो सिंड्रोम जो है ये सेक्स क्रोमोसोम्स की वजह से होते हैं। तो यही था ये पूरा चैप्टर Ncert में दिया हुआ है। अगर आपको कोई टॉपिक समझ ना आया हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बोल सकते हैं, उस टॉपिक को एक्सप्लेनेशन में पढ़ेंगे। पहले हमारा टारगेट है Ncert पूरा कंप्लीट करना, उसके बाद हम हर टॉपिक को डिटेल में पढ़ेंगे। और हमारा एम जो है वो है जो बच्चे इलेवेंथ ट्वेल्थ बोर्ड क्लासेस दे रहे हैं उनको क्लियर कराना, और जो लोग नीट के लिए कर रहे हैं वो भी इसमें से जुड़ सकते हैं, जो लोग टीजीटी पीजीटी के लिए प्रिपेयर कर सकते कर रहे हैं वो भी उसके लिए जुड़ सकते हैं, और जो यूपीएससी बायोलॉजी के लिए कर रहा है प्रिपेयर वो भी इससे जुड़ सकता है। इसमें पूरा हमारा एम है Ncert को कवर कराना। So like, subscribe and share. Thank you.